आम हो या खास हर किसी का निकनेम जरूर होता है कई बार प्यार से बुलाए जाने वाले निकनेम ही पॉपुलर हो जाते हैं कई बॉलिवुड सलिप्स ऐसे है जो इंडस्ट्री में निकनेम की वज़ा से पॉपुलर है ग्लामर की दुनिया में राज करने वाली एश्वरिया राय आलिया भट सोनम कपूर हो या फिर करिश्मा कपूर करीना कपूर इनके निकनेम बड़े ही मज़ेदार है आज आपको इसके बारे में बताएंगे अधीकतर बच्चों के माबाव एक नाम के अलावा निकनेम जरूर रखते है कुछ के नहीं भी रखते है लेकिन प्यार से घरवाले ट्रेंज कुछ खास नाम से बुलाते जरूर है बॉलिवूड स्टार्स भी इससे अचूते नहीं है कपूर खांदान की बेटिया करिश्मा कपूर और करिना कपूर का निकनेम तो बहुत पॉपुलर है लेकिन अनुष्का शर्मा आलिया भट आश्वरे राय प्रियांका चोप्रा जैसी अक्ट्रस के निकनेम काफी मज़ेदार है इन में से कुछ के नाम तो ऐसे है उन्हें सुनते ही आपको हसी आजाएगी खुबशुरत आक्ट्रस प्रियांका चोप्रा जो बॉलिवुड ही नहीं हॉलिवुड तक छाई हुई है इनके एक ही नहीं बलकि कई निकनेम है प्रियांका को फिल्म की गालों की वज़े से फैंस देसी गर्ल कहते है लेकिन कुछ करीबी लोग उन्हें पिगी चॉप्स भी कहते है जबकि प्रियांका के मम्मी पापा उन्हें मीठू कहते है और कुछ लोग उन्हें मीमी भी कहते है विश्व सुंदुरी बच्चन खानदान की बहु एश्वरे राय का निकनेम भी मज़ेदार है बच्पन में अपने बेटी की क्यूटनेस को देख घर वाले उन्हें गुल्लू के नाम से बुलाते है हाला कि बड़े होने पर फैंस और फ्रेंस के बीच आईश के नाम से पॉपुलर है लेकिन अपने घर वालों की गुल्लू है अनिल कपूर की बेटी सोनम कपूर जो अब खुद एक बेटे की ममनी बन गई है उनका नाम सुनते ही हस पड़ेंगे आप लंबी खुबसरत सोनम को प्यार से घर में जिराफ के नाम से बुलाया जाता है एक इंटर्विय में सोनम ने खुद बताया था कि मेरी गर्दन बहुत लंबी है इसलिए मेरे पापा मुझे जिराफ कहकर बुलाते है अब फ्रेंड्स और फैमिली के लोग मुझे सीनियर कपूर कहते है अनुषका शर्मा का नाम सुनकर भी हसी आनी तय है बच्पन में अनुषका को नुषकेश्वर बुलाया जाता था करिश्मा कपूर को बच्पन से लोलो कहकर बुलाया जाता है ये नाम बॉलिवूर्ड इंडस्ट्री में भी पॉपुलर है लोलो कहने पर लोग भी समझ जाते है बात का गिश्मा कपूर की हो रही है वही करिश्मा कपूर की छोटी बहन करिना कपूर को बेबो कहकर बुलाया जाता है करिना भी बॉलिवूर्ड और फैन्स के बीज बेबो के नाम से पॉपुलर है